हेलो दोस्तों, welcome to electronic study. पुनः आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैथ की इस श्रृंखला में, जिसमें आज हम समझेंगे परसेंटेज का पार्ट थ्री, और इसमें भी हम सारे क्वेश्चंस को विदाउट फार्मूला करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे। यदि एक उम्मीदवार को तीस प्रतिशत वोट मिले व वह छः हज़ार मतों से हार गया तो चुनाव में कुल कितने वोट डाले गए? देखिए, इसको हम ऐसे करेंगे, कुल चुनाव में जो वोट हैं वो होंगे हंड्रेड परसेंट, जो कि हम अपने दो वीडियोस में समझ चुके हैं कि कोई भी संख्या अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है। तो जो पहला उम्मीदवार है उसको मिला तीस परसेंट वोट, तो दूसरे को कितना मिला होगा? सौ में से तीस गया तो सत्तर परसेंट, यानी दूसरे को मिला सत्तर परसेंट वोट। और हार जीत का जो अंतर था वो था छः हज़ार वोटों का, जो कि क्वेश्चन में दिया गया है। तो वो इन दोनों परसेंटेज के बीच का अंतर रहा होगा, यानी तीस और सत्तर के बीच का अंतर। तीस और सत्तर के बीच का अंतर कितना है? चालीस, ठीक है ना। तो चालीस परसेंट जो है वो छः हज़ार वोटों के बराबर है। और हमें निकालना क्या है? सौ परसेंट वोट, यानी कुल वोट। तो सौ परसेंट बराबर माना एक्स होगा। अब इनका कर लेंगे तिर्यक गुणा, तो छः हज़ार गुणित हो जाएगा सौ अपॉन चालीस गुणित एक्स। अब इनको काट देंगे तो आ जाएगा पंद्रह सौ गुणित दस, और इनका गुणा कर लेंगे तो आ जाएगा पंद्रह हज़ार, यानी उस चुनाव में कुल वोट डाले गए थे उनकी संख्या थी पंद्रह हज़ार। तो I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। एक और उदाहरण समझते हैं। देखिए, दिया है एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, यदि एक को इकहत्तर परसेंट वोट मिले व वह सात सौ छप्पन मतों से चुनाव जीत गया, तो चुनाव में कुल कितने मतों आ, मत डाले गए? इसमें भी क्या करेंगे, कुल सौ परसेंट वोट थे, उसमें से इकहत्तर मिले एक को, तो दूसरे को कितने मिले होंगे? सौ में से इकहत्तर को घटा लेंगे तो आ जाएगा उनतीस। अब देखिए, जो अंतर रहा वो रहा सात सौ छप्पन वोटों का, जो कि किसके बराबर होगा? इन दोनों के परसेंटेज के, परसेंटेज का जो अंतर रहेगा। तो इकहत्तर में से उनतीस को घटाएंगे तो मिलेगा बयालीस, यानी बयालीस परसेंट की जो वैल्यू है वो सात सौ छप्पन वोटों के बराबर है। तो सौ परसेंट निकालना है तो सौ परसेंट की वैल्यू हम रख देंगे एक्स। अब इनका कर लेंगे तिर्यक गुणा, तो हो जाएगा सौ गुणे सात सौ छप्पन बटे बयालीस। अब इनको काट देंगे तो हमें क्या मिलेगा? सौ गुणित अठारह, अठारह सौ हमारा, सौ गुणित अठारह कर लेंगे तो अठारह सौ हमारा आंसर आ जाएगा, यानी उस चुनाव में कुल अठारह सौ वोट डाले गए। तो ये दोनों क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। आगे बढ़ते हैं। दिया है दो संख्याएं तीसरी संख्या से क्रमशः तीस परसेंट व सैंतीस परसेंट कम है, तो दूसरी संख्या पहली संख्या से कितने प्रतिशत कम है? अब देखिए, ये जो दोनों संख्याएं पहली और दूसरी, ये तीसरी से कम है, तो हम तीसरी को मान लेते हैं सौ उसके बाद क्या है, पहली संख्या कितना कम है, तीस, यानी सौ में से तीस गया तो सत्तर, और दूसरी कितनी कम है, सैंतीस, तो सौ में से सैंतीस गया तो तिरसठ। अब इनने पूछा क्या है कि दूसरी संख्या पहली संख्या से कितनी कम है। देखिए दूसरी संख्या पहली से वैसे नंबर में देखें तो सात अंक कम है, लेकिन इनने पूछा है प्रतिशत में, तो हम प्रतिशत निकाल लेंगे। पहली इनका अंतर जो है वो पहली से भाग दे देंगे, यानी सात में सत्तर का भाग दे देंगे और परसेंटेज के लिए गुणे सौ कर देंगे, तो इनको काट देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा दस परसेंट, यानी उसको वो संख्या उससे दस परसेंट कम है। तो आगे बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न है, दो संख्याएं तीसरी संख्या से क्रमशः पच्चीस प्रतिशत व बीस प्रतिशत कम है, तो पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है? आइए समझते हैं। देखिए तीसरी संख्या को मानेंगे हम सौ, ठीक है ना। अब इसमें दिया है कि पहली संख्या जो है वो पच्चीस परसेंट कम है, तो सौ में से पच्चीस गया तो पचहत्तर, यानी पहली संख्या पचहत्तर हुई। और दूसरी तीसरी से कितनी कम है, बीस प्रतिशत, तो सौ में से बीस गया तो कितना आया, अस्सी। अब पूछा है कि पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है, तो पहली संख्या है पचहत्तर, दूसरी है अस्सी, तो पचहत्तर में अस्सी से भाग दे देंगे और प्रतिशत में निकालना है तो गुणे सौ कर देंगे, तो आ जाएगा तीन सौ पचहत्तर बटे चार, और इसको हम काट लेंगे तो आ जाएगा तिरानवे दशमलव पचहत्तर, जो कि हमारा आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। यदि किसी संख्या के पचहत्तर परसेंट में पचहत्तर जोड़कर वही संख्या प्राप्त होती है तो वह संख्या क्या होगी। देखिए किसी संख्या का पचहत्तर परसेंट निकाला और उसमें हमने पचहत्तर जोड़ दिया तो हमें वही की वही संख्या प्राप्त हो जाती है, तो वो संख्या निकाली। माना हमने कि वो संख्या x है। अब इनने कहा x का पहले पचहत्तर परसेंट निकालते हैं तो पचहत्तर बटे सौ, और इनने कहा कि उसमें फिर पचहत्तर जोड़ देते हैं तो प्लस पचहत्तर कर दिया और वही संख्या प्राप्त होती है, यानी इक्वल में हमें x ही प्राप्त होता है। अब हम क्या करेंगे, पचहत्तर को पच्चीस से काट लेंगे, यानी पच्चीस दिया पचहत्तर और पच्चीस चौके सौ, तो तीन एक्स बटे चार माइनस एक्स आ गया, बराबर आ गया माइनस का पचहत्तर, क्योंकि एक्स उस पक्षांतर हो जाएगा पचहत्तर का तो उस साइड जाके माइनस का हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एक्स घटा लेंगे तो एक्स बटे चार आ जाएगा, इक्वल टू आ जाएगा माइनस पचहत्तर। अब माइनस से माइनस को हमने काट लिया तो हमारे पास क्या बचा, पचहत्तर गुणित चार। इन दोनों का कर लेंगे हम गुणा तो हमारा आ जाएगा आंसर तीन सौ। तो I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। जैसा क्वेश्चन में लिखा है हमने बिल्कुल वैसे ही वैल्यू को पुट कर दिया। आगे एक और क्वेश्चन समझते हैं।
एक कक्षा में तीन सेशन है, सेक्शन है सॉरी, जिनमें क्रमशः चालीस, पचास व साठ छात्र हैं। इनमें क्रमशः दस परसेंट, बीस परसेंट तथा दस परसेंट पास हुए, तो पूरी कक्षा में कितने प्रतिशत बच्चे पास हुए? देखिए सबसे पहले इनको हम लिख लेंगे कि आ, क्लास वन में चालीस हैं, सेकंड में पचास हैं और थर्ड में साठ हैं। अब इनने कहा कि इनमें क्रमशः दस परसेंट, चालीस का दस परसेंट कितना होता है चार, पचास का बीस परसेंट कितना होगा दस, और साठ का दस परसेंट कितना होगा छः। इतने लोग पास हुए। अब पास हुए कितनी संख्या में, तो जोड़ लेंगे चार, दस और छः को जोड़ने पर मिला हमें बीस, तो बीस लोग कुल पास हुए। कितने में से? देखिए साठ, पचास और चालीस को जोड़ेंगे तो डेढ़ सौ, यानी डेढ़ सौ में से बीस पास हुए। वो परसेंट में कितने हैं तो गुणे सौ कर देंगे तो आ जाएगा चालीस बटे तीन, और चालीस में जब तीन से भाग देंगे तो आ जाएगा तेरह सही एक बटे तीन, जो कि हमारा आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। दिया है किसी स्कूल में छात्र व छात्राओं का अनुपात तीन अनुपात दो है। यदि बीस परसेंट छात्र व तीस परसेंट छात्राओं को छात्रवृत्ति मिलती है तो छात्रवृत्ति ना लेने वालों का प्रतिशत क्या होगा? सबसे पहले हम क्या करेंगे, छात्र और छात्राओं का अनुपात लिख लेंगे। दिया है तीन अनुपात दो। अब देखिए क्या करेंगे, चूँकि ती यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में दिया है बीस परसेंट छात्रों को छात्रवृत्ति मिलती है, तो मिलती कितने को नहीं होगी, अस्सी परसेंट को। और अनुपात में देखें तो तीन अनु तीन अनुपात दो है, यानी छात्र कितने अनुपात में है तीन, तो अस्सी का तीन परसेंट क्या होगा, अस्सी गुणे तीन बटे सौ, तो आ जाएगा बारह बटे पाँच, यानी बारह बटे पाँच को छात्रवृत्ति मिलती है। और छात्राओं का देखते हैं, अनुपात इनका दिया है दो और तीस परसेंट को मिलती है, यानी सत्तर को नहीं मिलती होगी, तो दो सत्तर का दो परसेंट क्या होगा, सत्तर गुणे दो बटे सौ, यानी सात बटे पाँच। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे कि लड़कों, उन लड़कों की संख्या कितनी है जिनको छात्रवृत्ति मिलती है, बारह बटे पाँच, और जिनको नहीं मिलती वो हमें निकालना है। और छात्राओं को देखते हैं कितनों को मिलती है, सात बटे पाँच। अब इन दोनों को हम जोड़ लेंगे, बारह बटे पाँच और सात बटे पाँच। अब देखिए इनका हर समान है तो डायरेक्ट जुड़ जाएंगे, बारह और सात उन्नीस, उन्नीस बटे पाँच। अब कुल संख्या प्रतिशत में निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, उन्नीस बटा पाँच, और अनुपात देखिए तीन अनुपात दो था, इन अनुपातों को जोड़ा तो मिला पाँच, यानी उन्नीस बटे पाँच में हमें पाँच से भाग करना है और गुणित परसेंटेज के लिए सौ से गुणा। तो देखिए पाँच और पाँच से हमने सौ काट दिया, यानी पच्चीस चौको सौ, और उन्नीस और चार बचा जिसका हम कर लेंगे गुणा, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, छिहत्तर परसेंट, यानी छिहत्तर परसेंट ऐसे छात्र छात्राएं हैं जिनको छात्रवृत्ति नहीं मिलती।
अगला क्वेश्चन समझते हैं। यदि किसी नगर की वर्तमान जनसंख्या अठारह हज़ार है, यदि इनमें दस परसेंट वार्षिक दर से वृद्धि हो रही है तो दो वर्ष बाद नगर की जनसंख्या क्या होगी? अब देखिए, जनसंख्या सौ परसेंट होगी और इनने कहा दस परसेंट वार्षिक बढ़ रही है, यानी वो एक सौ दस परसेंट हो गई एक साल में। तो एक सौ दस और पहले कितनी थी? सौ। तो एक सौ दस में सौ से दिया भाग तो हमारा आया ग्यारह बटे दस, ये जो हमने साइड में किया हुआ है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे ना, दो साल तक का पूछा है तो अठारह हज़ार गुणित ग्यारह बटे दस गुणित ग्यारह बटे दस, ये हम दो बार लिखेंगे क्योंकि दो साल का पूछा है। अब इसको हम एक दो जीरो से दो जीरो काट देंगे, बचा क्या? एक सौ अस्सी गुणित ग्यारह गुणित ग्यारह, इनका हम गुणा कर लेंगे तो आ जाएगा इक्कीस हज़ार सात सौ अस्सी, यानी दो वर्ष बाद उस नगर की जनसंख्या हो जाएगी इक्कीस हज़ार सात सौ अस्सी। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। आगे समझते हैं। एक कस्बे की जनसंख्या एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ है। यदि इसमें पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि हो तब दो दो वर्ष पूर्व जन जनसंख्या क्या थी? देखिए, इसमें भी हम वही करेंगे, सौ परसेंट थी, अब पाँच परसेंट की दर से बढ़ रही है, यानी एक सौ पाँच, पहले कितनी थी? सौ परसेंट, तो एक सौ पाँच में सौ से भाग दिया तो हमें मिला क्या? इक्कीस बटे बीस। अब क्या करेंगे, इक्कीस बटे बीस को पलट लेंगे क्योंकि हमें पूर्व में जाना है, तो हो जाएगा क्या? बीस बटा इक्कीस। अब इसको हम दो बार लिखेंगे क्योंकि दो वर्ष का निकालना है, तो एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ गुणित बीस बटे इक्कीस गुणित बीस बटे इक्कीस। अब इसको हमने काटा तो हमें क्या मिला? चार सौ गुणित बीस गुणित बीस, और इनका हमने किया गुणा तो हमें क्या मिला? एक लाख साठ हज़ार, यानी दो वर्ष पूर्व उस कस्बे की जनसंख्या एक लाख साठ हज़ार रही होगी। तो I hope कि आपको ये सब समझ में आया होगा। और यहाँ पर हमारा परसेंटेज ख़त्म होता है। कल से हम समझेंगे एक नया टॉपिक। तब तक जुड़े रहिए इलेक्ट्रॉनिक स्टडी के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।